नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम Mahatma Gandhi जी से रिलेटेड कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स, जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, उसके बारे में हम यहाँ पे जो है चर्चा करेंगे। तो आइए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कहाँ से उनका एजुकेशन हुआ, कहाँ उनका जन्म हुआ, ये सब हम यहाँ पे जो है बात करेंगे। साथ ही साथ आपको जो South Africa की उनकी जर्नी थी उसके बारे में भी हम यहाँ पे जो है बात करेंगे। तो यहाँ पे आपको जो है Naib tehsildar एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, अलाइड सर्विस एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं आपको क्वेश्चन ये, और HPAS exam में आपको जो है क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो आइए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, Mahatma Gandhi जी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर गुजरात में हुआ था। याद रखें, काठियावाड़ जो आपका जो रीजन था उसके आसपास आपको ये पोरबंदर गुजरात देखने को मिलता है। तो 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर गुजरात में Mahatma Gandhi जी का जो है जन्म हुआ था। याद रखें, यूनाइटेड नेशन जो ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने 2 अक्टूबर को डिक्लेयर किया है इंटरनेशनल नॉन वायलेंस डे के रूप में, इंटरनेशनल नॉन वायलेंस डे के रूप में। क्योंकि नॉन वायलेंस डे के रूप में हमने इसको 2 अक्टूबर को क्यों मनाया, इसलिए मनाया क्योंकि Mahatma Gandhi जी नॉन वायलेंस को लेकर जो आगे चले थे, अहिंसा को लेकर जो आगे चले थे। सबसे बड़ा प्रिंसिपल उनके जो दो ही प्रिंसिपल्स थे वो आपके ट्रुथ एंड नॉन वायलेंस, याद रखना है। तो ऐसे में यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन ने जो ये डिसाइड किया कि हम जो 2 अक्टूबर को इंटरनेशनल नॉन वायलेंस डे के रूप में मनाएंगे, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में जो है मनाएंगे। ठीक है, याद रखिएगा। Mahatma Gandhi जी के फादर का नाम जो था वो आपका करमचंद गांधी था। क्या नाम था इनके फादर का नाम? करमचंद गांधी था। ये आपको याद रखना है कि वो करमचंद गांधी जो है वो आपके दीवान थे किसी जो है वो गुजरात की डायनेस्टी में, ठीक है, दीवान थे। और दीवान जो था उस समय मिनिस्टर के रैंक के बराबर होता था, ये आपको याद रखना है। और एक चीज़ आपको याद रखना है कि Mahatma Gandhi का पूरा नाम क्या था। Mahatma Gandhi जी का पूरा नाम था मोहन दास करमचंद गांधी। मोहनदास करमचंद गांधी जो है वो Mahatma Gandhi जी का पूरा नाम था। अब देखिए, Mahatma Gandhi जी की जो मदर का नाम था वो पुतली बाई था। क्या था? पुतली बाई। पिता का नाम करमचंद गांधी, माता का नाम पुतली बाई था। और याद रखें, Mahatma Gandhi जी की जो शादी हुई थी वो 13 साल की उम्र में हुई थी और 13 साल की लड़की से हुई थी जिनका नाम था कस्तूरबा गांधी। कस्तूरबा गांधी जी के साथ जो है Mahatma Gandhi जी की जो है शादी हुई थी, याद रखिएगा। और Mahatma Gandhi जी के जो पॉलिटिकल गुरु थे, पॉलिटिकल गुरु वो कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। और गोपाल कृष्ण गोखले ने ही जो है Mahatma Gandhi जी को ये एडवाइस दिया था कि आप एक बार पूरे भारत का भ्रमण कीजिए, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो Mahatma Gandhi जी के जो पॉलिटिकल गुरु थे वो गोपाल कृष्ण गोखले थे, जिनको हम जी के गोखले के नाम से भी जो है वो जानते हैं।
अब Mahatma Gandhi जी की जो प्राइवेट सेक्रेटरी का नाम था वो आपका था महादेव देसाई। प्राइवेट सेक्रेटरी का नाम क्या था इनके? महादेव देसाई था। और याद रखिएगा कि जब वह South Africa गए थे, जिस समय टॉलस्टॉय फार्म बन रहा था, तो उन सब उस समय जो है यहाँ पे उनके जो है एक एसोसिएट होते थे, जूनियर एसोसिएट होते थे, उनका नाम था आपका हरमन कैलनबैक। हरमन कैलनबैक South Africa में, ये आपको याद रखना है। और ये जर्मन थे, जर्मन थे, ये भी आपको याद रखना है। तो एक चीज़ आपको मैं बताता हूँ कि 30 जनवरी 1948 को Mahatma Gandhi जी की मृत्यु हुई थी। और याद रखिएगा कि Mahatma Gandhi जी उस समय जो बिरला हाउस था आपका, वहाँ पर प्रे कर रहे थे। एंड जो आपके नाथूराम गोडसे जी थे, उन्होंने Mahatma Gandhi जी को जो है वो गोली मारी थी। एंड एट लास्ट, लास्ट में दो ही शब्द निकले थे, हे राम। कौन से शब्द निकले थे? हे राम। ये आपको याद रखना है। और इन्हीं के जो आपके डेथ एनिवर्सरी पर हम जो है वो हर साल 30 जनवरी को मार्टियर्स डे जो है वो मनाते हैं। और इस साल 74वीं जो है वो इनकी पुण्यतिथि है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, अब Mahatma Gandhi जी को हम अग-, अदर क्या क्या नेम्स जो है पुकारते थे, तो याद रखिएगा जो Mahatma Gandhi जी का पूरा नाम क्या था? मोहनदास करमचंद गांधी। मोहनदास करमचंद गांधी, उनको हम एम के गांधी के नाम से भी जो है वो पुकारते थे। याद रखिएगा कि रविंद्रनाथ टैगोर जी ने उनको महात्मा की जो कहकर पुकारा था, Mahatma जो है नाम दिया था, ये आपको याद रखना है। आप देखिए मलंग बाबा और नंगा फकीर किसने कहा था? जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर के जो कबायलीज होते थे उन्होंने Mahatma Gandhi को मलंग बाबा और नंगा फकीर कहा था। याद रखिएगा इंडियन फकीर और ट्रेटर फकीर जो किसने नाम दिया था? वो विंस्टन चर्चिल ने दिया था। चर्चिल साहब ने जो इंडियन फकीर और ट्रेटर फकीर जो Mahatma Gandhi को नाम दिया था। और ये भी याद रखिएगा कि अर्धनंगा फकीर, हाफ नेक्ड सेंट जो किसने नाम दिया था Mahatma Gandhi को? फ्रैंक मोर्स ने, फ्रैंक मोर्स ने। और याद रखिएगा सुभाष चंद्र बोस ने, सुभाष चंद्र बोस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने Mahatma Gandhi को फादर ऑफ नेशन जो है पुकारा था और राष्ट्रपिता का नाम जो है दर्जा दिया गया था 1944 के आसपास। ये आपको याद रखना है। तो याद रखना है महात्मा जो है वो उपाधि किसने दी थी, महात्मा जो है सरनेम किसने दिया था Mahatma Gandhi को? आपका रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। और अर्धनंगा फकीर किसने कहा था? वो आपका फ्रैंक मोर्स ने। और इंडियन फकीर और ट्रेटर फकीर किसने कहा था? विंस्टन चर्चिल ने। और राष्ट्रपिता फा-, फादर ऑफ नेशन जो है वो किसने कहा था? वो सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा था। और मलंग बाबा और नंगा फकीर किसने कहा था? वो कबायलीज जो थे नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर के, उन्होंने, उन्होंने जो है Mahatma Gandhi को पुकारा था। ये आपको याद रखना है, यहाँ से आपको क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट देखिए, Mahatma Gandhi ने जो है वो किस किस में वर्क किया? देखो सबसे पहले तो उनका लिटरेली लिटरेरी जो वर्क था वो हिंद स्वराज में भी था और माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रुथ में भी था। याद रखिएगा कि जो माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रुथ था वो वो Mahatma Gandhi जी की जो खुद की लिखी हुई ऑटोबायोग्राफी है और ये कब आई थी आपकी? 1927 में आई थी आसपास में। और हिंद स्वराज आपको याद रखना है 1909 के आसपास जो है आई थी, ये आपको याद रखना है। जिस तरह की डेट्स मेंशन होती है वही मैं आपको बता रहा हूँ। तो Mahatma Gandhi ने जो है आपका हिंद स्वराज के लिए भी काम किया था और माई एक्सपेरिमेंट्स ट्रुथ पर विद, विद ट्रुथ के ऊपर भी जो है काम किया था। अब Mahatma Gandhi जी जो है वो आपके एज एन एडिटर जो है वो किस में काम करते हैं? इंडियन ओपिनियन में करते हैं। ये वही इंडियन ओपिनियन है वो आपका जो South Africa में छपता है उन्नीस सौ चार के आसपास। और याद रखिएगा कि इंग्लिश एंड गुजराती में भी जो है छपता है और कुछ समय के लिए हिंदी में भी और तमिल में भी जो है छपा था। याद रखिएगा हरिजन न्यूज़पेपर जो था, ये आपकी जो मैगजीन थी या न्यूज़पेपर जो था वो आपका 1919 से 1931 के बीच में छपा और ये इंग्लिश, गुजराती और हिंदी तीनों में भाषा में छपा। यंग इंडिया, यंग इंडिया जो था आपका न्यूज़पेपर वो इंग्लिश में भी छपा और गुजराती में भी छपा और उसका गुजराती में नाम क्या पड़ा आपका? नवजीवन पड़ा, नवजीवन पड़ा, ठीक है, ये आपको याद रखना। तो यहाँ पे जो है वो Mahatma Gandhi ने जो है वो वर्क किया है। अब देखिए Mahatma Gandhi जो है किस चीज से जो है किस किन व्यक्तियों से जो है प्रशंसित थे। याद रखना है कि एक तो वो गीता से जो जो गीता आपकी जो भगवत गीता होती है उसको पढ़ते थे तो वहां से भी जो उनको जो प्रेरणा मिली। दूसरी उनको प्रेरणा कहाँ से मिली? बाइबल से मिली। तीसरी उनको जो जो प्रेरणा थी वो लियो टॉल्स्टॉय से मिली, ये भी आपको याद रखना है। और आपको यहाँ याद रखना है कि जॉन रस्किन की एक बुक थी अनटू द लास्ट, वहां से भी इनको जो है प्रेरणा मिली, ये आपको याद रखना है। और एक और आपको याद रखना है एमरसन से भी इनको जो है प्रेरणा मिली। और एक याद रखना है आपको थोरो से भी इनको जो है प्रेरणा मिली, ये आपको याद रखना है। लेकिन ये लियो टॉल्स्टॉय से जो है काफ़ी प्रभावित थे और भगवत गीता का जो है प्रचार भी ये करते थे और बाइबल भी जो है पढ़ते थे। तो इस चीज़ को आपने याद रख लेना, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में यहाँ से जो है क्वेश्चन आता है। तो इसका मैं पीडीएफ आपको जो है टेलीग्राम पे दे दूंगा, तो आप इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं आप। मैं इसका पीडीएफ आपको वहाँ पर शेयर कर दूंगा, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं। देखो Mahatma Gandhi जी की जर्नी आपकी, देखो एजुकेशन जो है वो इंग्लैंड से उनकी पूरी होती है, इंग्लैंड से उनकी एजुकेशन पूरी होती है। लेकिन वो उसके बाद इंडिया आ जाते हैं, लेकिन वो एक केस का निपटारा करने के लिए जो है South Africa जाते हैं। और कौन ले जाता है उनको South Africa? किसका केस था वो? दादा अब्दुल्ला का केस था। और ये जो है एक गुजराती मर्चेंट थे। दादा अब्दुल्ला का केस था ये, और ये दादा अब्दुल्ला का केस निपटाने के लिए जो कहाँ जाते हैं, साउथ अफ्रीका जाते हैं। और साउथ अफ्रीका कब गए थे ये, अठारह सौ तिरानवे में ये गए थे। और याद रखेंगे अठारह सौ तिरानवे से 1914 तक जो है ये साउथ अफ्रीका में रहे। 1914 में इन्होंने साउथ अफ्रीका को क्विट कर दिया था और 1915 में जो है ये भारत लौट कर आए थे। ये आपको याद रखना है। तो अठारह सौ तिरानवे में Mahatma Gandhi जी जो है वो आपके साउथ अफ्रीका जो है वो चले गए थे। अब देखिए जब वो साउथ अफ्रीका गए थे तो आ, उनके साथ जो है कुछ रेसिज्म वाली भावना हुई थी। देखिए वहाँ पे क्या होता था कि वहाँ पे जो है वो ब्रिटिशर्स ही राज करते थे, लेकिन वहाँ पे कंजर्वेटिव पार्टी वहाँ पे राज करती थी, ठीक है। <coughs> तो यहाँ पे इतना आप समझिएगा कि वहाँ पे जो है रंग भेद वाली जो है वो भेदभाव होता था, रंग भेद के पीछे भेदभाव होता था। ब्लैक्स को वाइट्स के साथ जो है वो कुछ भी शेयर करने नहीं दिया जाता था, ठीक है। वाइट्स जो थे आपके जो गोरे थे वो ब्लैक्स से जो थे वो काफ़ी चिढ़ते थे, या फिर जितने भी एशियंस होते थे वो उनसे जो सारे के सारे चिढ़ते थे, ठीक है। अंग्रेज जो है वो एशियन से जो है वो सारे के सारे जो है चिढ़ते थे। तो ऐसे में जो Mahatma Gandhi जी थे वो जब एक ट्रेन में जो है सफ़र कर रहे थे तो उन्होंने फर्स्ट क्लास जो है डिब्बा लिया हुआ था, लेकिन फर्स्ट क्लास जो आपके डिब्बे में जो सीट ली हुई थी, लेकिन हुआ क्या कि उनको वहां पर उस उस डिब्बे में से जो है निकाल कर फेंक दिया गया, ठीक है। और वो जिस होटल में गए, जिस जिस वो धर्मशाला में ठहरने गए, वहां पर भी जो है उनको जो है जगह नहीं दी गई रहने के लिए, क्योंकि वहां पर जो ब्लैक्स के साथ जो है काफ़ी भेदभाव या एशियंस के साथ जो है काफ़ी भेदभाव होते थे। तो याद रखिए इसी भेदभाव को ख़त्म करने के लिए Mahatma Gandhi ने अठारह सौ चौरानवे में साउथ अफ्रीका में नटल इंडियन कांग्रेस जो खोली, नटल इंडियन जो कांग्रेस जो खोली, ये आपको याद रखना है। अब होता क्या था आ, कि जो इफेक्ट वहां पे देखने को मिले थे लोगों को कि दो तीन दिन में आपके जो Mahatma Gandhi जी जो है वहां पे काफ़ी इफेक्ट ले लिए थे। तो वहां के जो लोग थे, जो इंडेंचर्ड इंडियन लेबर्स थे या एक्स इंडेंचर्ड लेबर्स थे या मर्चेंट्स थे जो इंडिया से गए हुए थे वहां पे, तो उन्होंने बोला कि नहीं Mahatma Gandhi जी आप एक महीना यहाँ पर रुक जाइए और तब देखिए जो है यहाँ पे क्या होता है, ठीक है। अगर आप जो एक महीना भी यहाँ पे रुक जाते हैं तो काफ़ी जो है आपको काफ़ी जो है पॉजिटिव यहाँ पर रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे Mahatma Gandhi जी जी एक महीना को तो क्या कम से कम 20 साल वहाँ पर जाओ रुके, 20 साल रुके, और 20 साल में वहाँ पर क्या क्या हुआ यहाँ पे हम वो चर्चा करेंगे। आप देखिए उन्नीस सौ अठारह सौ निन्यानवे की अगर बात मैं करूं तो Mahatma Gandhi जी ने एक इंडियन एम्बुलेंस कोर की वहां पे स्थापना करी, इंडियन एम्बुलेंस कोर की जो है वो स्थापना करी। और ये इंडियन एम्बुलेंस कोर की स्थापना क्यों क्यों गई? क्योंकि उस समय जो है बोअर वॉर्स चले थे, बोअर वॉर्स चले हुए थे और जो उस वॉर्स में जख्मी होता था तो उसको जो है वो इंडियन एम्बुलेंस कोर के थ्रू जो है वो ट्रीटमेंट दिया जाता था, ठीक है। समय पर जो है उसके लिए एम्बुलेंस पहुंचाई जाती जाती थी और उसको जो है ट्रीटमेंट जो है दिया जाता था। तो 1899 में जो है वो इंडियन एम्बुलेंस कोर की जो है Mahatma Gandhi जी ने जी ने जो है वो वहाँ पे फाउंडेशन रखी थी South Africa में। याद रखिएगा 1904 में Mahatma Gandhi जी जी ने जो Mahatma Gandhi जी ने फ्यूनिक्स फार्म खोला था, फ्यूनिक्स फार्म नियर डरबन, जो डरबन में एक फ्यूनिक्स नाम की जगह थी, वहां पे जो फ्यूनिक्स फार्म जो है वो Mahatma Gandhi जी ने जी ने खोला। और याद रखिए कि 1904 में ही इंडियन ओपिनियन जो है वो मैगजीन की जो है स्थापना करी Mahatma Gandhi जी ने, ये भी आपको याद रखना है। अब एक चीज मैं आपको बता देता हूं कि फार्म में क्या होता था असल में। वहां पर आ, सबसे पहले तो जो है वो जित, जितने भी लिटरेरी वर्क्स होते थे वो सिखाए जाते थे, ठीक है। जैसे आपके आ, एक तो सबसे पहले तो कास्ट बेस्ड जो जो सिस्टम था वो खत्म करने के लिए जो है फा, फार्म को खोला जाता था। कास्ट बेस्ड सिस्टम जैसे आपका ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र वगैरह ये जो काम होते थे, मतलब वैश्य का काम वैश्य ही करता था, शूद्र का काम शूद्र करता था, ठीक है। तो ये वहां पर खत्म किया गया कि भाई जो शूद्र है वो ब्राह्मण का काम भी कर सकता है और ब्राह्मण जो है शूद्र का काम भी कर सकता था, तो ये वहां पर सिखाया जाता था। और दूसरा आपको याद रखना है कि फार्म्स में जो हैंडलूम सेक्टर के विषय में, जो चरखा वगैरह के विषय में जो है यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा सिखाया जाता था, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब देखिए इंडियन ओपिनियन मैगजीन जो है उन्होंने शुरुआत कर दी। अब ये इंडियन ओपिनियन मैगजीन इसलिए शुरुआत की थी क्योंकि इंग्लैंड तक जो है वो आपकी जो भेदभाव की जो घटनाएं थी जो South Africa में हो रही थी उसको इंग्लैंड तक पहुंचाना था, ठीक है। तो उसके लिए जो है आर्टिकल्स लिखने स्टार्ट किए थे Mahatma Gandhi जी ने, तो इंडियन ओपिनियन मैगजीन की जो है शुरुआत की थी। अब याद रखिएगा 1906 में Mahatma Gandhi जी जो है वो स्टार्ट करते हैं पहला सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट आपका South Africa में। तो पहला सिटी सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो कहाँ पे स्टार्ट हुआ था आपका South Africa में स्टार्ट हुआ था आपका, Mahatma Gandhi जी द्वारा किया गया था वो 1906 में। तो एशियाटिक ऑर्डिनेंस जो आया था उस समय अंग्रेजों द्वारा लाया गया लाया गया था, ब्रिटिशर्स द्वारा जो लाया गया था या कंजर्वेटिव्स द्वारा जो लाया गया था, उसके विरोध में ये जो है आपका फर्स्ट सिविल डिसोबीडियंस जो है मूवमेंट जो है स्टार्ट किया गया था 1906 में, ये आपको याद रखना है। अब देखिए 1907 में Mahatma Gandhi जी जो है एक सत्याग्रह स्टार्ट करते हैं जो रजिस्ट्रेशन के लिए जितने भी एशियंस थे उनके लिए जो है वो कंपलसरी कर दिया गया था वहां पे कि आपको जो है रजिस्ट्रेशन जो है वो कराना पड़ेगा, पासेस जो है वो आपके आपको बनाने पड़ेंगे, ठीक है। तो उसके अगेंस्ट में जो है रजिस्ट्रेशन के अगेंस्ट में जो है सत्याग्रह जो आपका Mahatma Gandhi जी ने जो है स्टार्ट किया था। एट लास्ट हुआ क्या कि Mahatma Gandhi जी ने जो रजिस्ट्रेशन तो कर दिया और जितने भी जो उनके साथी थे उन्होंने भी उन्होंने भी जो रजिस्ट्रेशन कर दिया, लेकिन Mahatma Gandhi जी ने जो क्या किया, जब सबका रजिस्ट्रेशन होगा तो अपना सर्टिफिकेट जला दिया, तो सारे के सारे जो है सर्टिफिकेट जो जो इंडियन इंडेंचर्ड लेबर्स थे या एक्स इंडेंचर्ड लेबर्स थे या फिर जो आपके मर्चेंट थे, उन्होंने भी जो Mahatma Gandhi जी, जी के साथ जो जितने भी सर्टिफिकेट्स थे वो जला दिए। ये आपको याद रखना है। अब यहाँ पे देखिएगा 1910 में Mahatma Gandhi जी जो है वो आपका फाउंडेशन रखते हैं टॉलस्टॉय फार्म की। किसकी? टॉलस्टॉय फार्म की। और इसका नामकरण कौन करता है? वो हरमन कैलनबैक। मैंने आपको बताया था कि ये जूनियर एसोसिएट था आपका आ, Mahatma Gandhi जी का, ठीक है। और वो किसके नाम पर रखता है इसको? लियो टॉलस्टॉय के नाम पर रखता है, क्योंकि लियो टॉलस्टॉय से जो है प्रशंसित थे काफी Mahatma Gandhi जी, ठीक है। तो ये जोहान्सबर्ग जो है आपका रीजन में जो है खोला गया था South Africa में, और इसी को जो है बाद में Mahatma Gandhi जो आश्रम जो है कहलाया गया था, ठीक है। तो फ्योनिक्स फार्म पहला फॉर्म था, सेकंड फॉर्म आपका टॉलस्टॉय फार्म था, फिर आपका थर्ड फॉर्म इंडिया में खोला, फॉर्म जो है इंडिया में खोला जाएगा आपका साबरमती आश्रम, और फिर फोर्थ फॉर्म जो था आपका वर्धा आश्रम जो है खोला जाएगा। इसको आपने याद रखना है, ठीक है। तो टॉलस्टॉय फार्म 1910 में और फ्यूनिक्स फार्म आप, आपको जो है 1904 में खोला गया था। अब याद रखिएगा Mahatma Gandhi जी जी ने जो है वो 1913 में केप टाउन में जो है एक सत्याग्रह किया था। वो इसलिए किया गया था कि जितनी भी नॉन क्रिश्चियन मैरिजेस थी उसको जो है वो कंजर्वेटिव्स ने जो है इलीगल जो है घोषित कर दिया गया था, इलीगल जो है घोषित कर दिया था, ठीक है। तो उसके विरोध में Mahatma Gandhi जी ने 1913 में जो आपका सत्याग्रह जो किया था। अब याद रखिएगा 1914 में Mahatma Gandhi जी जी जो है वो South Africa को जो है क्विट कर देते हैं और वो भारत आ, आ जाते हैं। और याद रखिएगा कि उनको इंडियन एम्बुलेंस कोर सर्विसेज के लिए बोर वॉर्स में जो इंडियन एम्बुलेंस कोर सर्विसेज जो चलाई थी Mahatma Gandhi जी ने, उसको रेज करने के लिए केसर ए हिंद की उपाधि दी जाती है, केसर ए हिंद की उपाधि दी जाती है। तो 1914 में Mahatma Gandhi जी ने South Africa को छोड़ दिया था और 9 जनवरी 1915 को याद रखेंगे Mahatma Gandhi जी, Mahatma Gandhi जी आपके बॉम्बे उतरते हैं। कहाँ उतरते हैं? बॉम्बे उतरते हैं, ठीक है, याद रखो। और उन्हीं के भारत वापस आने के उपलक्ष्य में हम कौन सा दिवस मनाते हैं? नॉन रेजिडेंशियल इंडियन डे जो है वो मनाते हैं, यानी कि एनआरआई डे जो है वो मनाते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो 2 अक्टूबर आपका इंटरनेशनल नॉन वायलेंस डे, 30 जनवरी आपका मार्टियर्स डे और 9 जनवरी आपका जो एनआरआई डे मनाया जाता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये आपकी जो अठारह सौ 1869 से 1915 तक की जो हिस्ट्री कंप्लीट हो चुकी है। इसके सेकंड पार्ट में मैं आपको लेकर आऊँगा 1950 से आपका 1948 के बीच की जो हिस्ट्री, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो 30 जनवरी 1948 को Mahatma Gandhi जी की जो मृत्यु हो गई थी, ठीक है। तो इसको आपने याद रख लेना है। बाकी SHUBHAM_GK_TRICK एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, नहीं तो आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। मेरा जो चैनल का लोगो है वो लगा होगा वहाँ पे, तो आप उसको देख लीजिएगा। हर एक कोर्स पे आज 30 तारीख तक इस पर 10% ऑफ चला हुआ है, तो आप इसको जो है परचेज कर सकते हैं। लाइव सेशन में मेरे साथ आप जो है 5 बजे शाम को जुड़ सकते हैं डेली। करना क्या है, GK TRICK, SHUBHAM_GK_TRICK app को डाउनलोड करना है, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है मैंने, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं आप। देन आपको जो है बैच सेक्शन देखने को मिलेगा, जब ओपन कर लेंगे आप बैच सेक्शन देखने को मिलेगा ऐप के अंदर, तो आप जो है बैच सेक्शन पे क्लिक करके प्लस आइकन पे क्लिक कीजिएगा। देन आपको जो है वो GK TRICK स्मॉल में कोड डालना है, तो आप जो है 5 बजे मेरे को जो है शाम को डेली लाइव जो है जुड़ सकते हैं मेरे पास, ठीक है, याद रखिएगा। और ये भी याद रखिएगा कि आपको चैट सेक्शन में भी आपको जो आप मुझसे पूछ सकते हैं, बात कर सकते हैं। चैट सेक्शन भी है वहाँ पे, आप वहाँ पे बात कर सकते हैं। और स्टोर सेक्शन भी है वहाँ पे, जितने भी मेरे कोर्सेज हैं वहाँ पे आपको जो है स्टोर सेक्शन में मिल जाएंगे, तो आप उसको जो है देख सकते हैं। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही है। टेलीग्राम पे मैं इसका पीडीएफ दे दूंगा, तो आप वहाँ पे जो है इसको अच्छे से पढ़ सकते हैं। जय हिंद।